कानपुर के पनकी में ट्रैक पर रखे पटरी के टुकड़े से टकराकर साबरमती एक्सप्रेस के बेपटरी होने, फर्रुखाबाद में पैसेंजर ट्रेन से लकड़ी का बोटा टकराने और कानपुर कासगंज railway line पर कालिंदी एक्सप्रेस को पलटाने के लिए रखे गए गैस सिलेंडर की घटना के बाद अब गाजीपुर में भी ऐसी ही घटना सामने आई है। गाजीपुर में भी एक बार फिर रेल हुई है डिरेल। स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस के ट्रैक पर रखा गया लकड़ी का एक बड़ा कुंदा। रेलवे ट्रैक पर सुबह भोर में स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस में आई तकनीकी खराबी से ट्रेन तीन घंटे तक रुकी रही। आरपीएफ, जीआरपी और सिविल पुलिस ने जब संयुक्त रूप से जांच की तो पाया कि ट्रैक पर लकड़ी का एक बड़ा कुंदा रखा हुआ था। रेलवे के इंजीनियर की तहरीर पर कोतवाली गाजीपुर में तहरीर दर्ज की गई और उसके बाद मुकदमा दर्ज किया गया। एसपी सिटी गाजीपुर ने रेल के डिरेल होने की पुष्टि भी कर दी है। एसपी सिटी ने कहा कि कुछ दिन पहले ही रेल की पटरी पर अवांछनीय तत्वों ने गिट्टी रखा था, जिसमें तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया था। आपको बता दें कि गाजीपुर, बलिया, छपरा, हाजीपुर रेल रूट पर आजकल बहुत कुछ अच्छा नहीं चल रहा है। ट्रैक पर चल रही रेल को डिरेल करने की कई कोशिशें इधर लगातार की जा रही हैं और कल सुबह स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एक्सप्रेस ट्रेन रेल पटरी पर एक तेज आवाज़ के साथ खड़ी हो गई। ड्राइवर ने पास के गाजीपुर सिटी रेलवे स्टेशन को सूचना दी तो आरपीएफ, जीआरपी के साथ सिविल पुलिस और तकनीकी इंजीनियर्स भी मौके पर पहुंच गए। मामला गाजीपुर सिटी स्टेशन के करीब ही हुआ था तो जांच में एक लकड़ी का बड़ा कुंदा ट्रेन की पटरियों पर रखा पाया गया, जो कि एक्सप्रेस ट्रेन की पहियों से लगकर इंजन में फंस गया था और इंजन का पाइप फट गया। लेकिन भगवान का शुक्र था कि ट्रेन के साथ कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ, क्योंकि ट्रेन की स्पीड स्टेशन के नज़दीक होने के कारण थोड़ी धीमी थी। लेकिन इंजन में लकड़ी का टुकड़ा छिटक कर फंस गया और हॉस पाइप जो है वो डैमेज हो गई, जिसकी वजह से ट्रेन रुक गई। और सूत्रों की माने तो इस तकनीकी खराबी को दूर करने में और ट्रेन को फिर से चलाने में लगभग तीन घंटे लग गए। उसके बाद ट्रेन आगे के लिए रवाना हुई। इस घटना की पुष्टि गाजीपुर के एसपी सिटी ज्ञानेंद्र नारायण ने भी कर दी है। पूरा घटनाक्रम बताते हुए उन्होंने कहा है कि थाना कोतवाली गाजीपुर का यह मामला था तो रेलवे अभियंता की तहरीर पर एफआईआर दर्ज कर दी गई है। पीछे भी ऐसी ही एक घटना रेल को डिरेल करने की हुई थी, जिसमें रेल की पटरी पर अवांछनीय तत्वों ने गिट्टियां रखकर उसे बाधित करने का प्रयास किया था, जिस पर तीन अवांछनीय तत्व गिरफ्तार करके जेल भेज दिए गए हैं। और अब इस घटना की हम लोग हर पहलू पर जांच कर रहे हैं। फिलहाल अज्ञात के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है, लेकिन पुलिस इसकी सघनता से जांच कर रही है, जिसमें आरपीएफ और जीआरपी का भी सहयोग मिल रहा है और जल्द ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
आपको बता दें कि घटनास्थल से लगभग तीन मीटर की दूरी पर लकड़ी से कोयला बनाने वाली कई भट्टियाँ भी संचालित होती हैं। इस कारण पटरी के किनारे भारी संख्या में लकड़ी के मोटे मोटे गुटके पड़े हुए थे और रेल के नियमों के मुताबिक पटरी से 30 मीटर की दूरी तक कोई भी व्यावसायिक गतिविधि या निवास नहीं होना चाहिए। आरपीएफ के प्रभारी के मुताबिक इन लकड़ियों में से एक बड़ा टुकड़ा पटरी पर डाला गया था। एसपी गाजीपुर ने कोयला बनाने वाली भट्टी चला रहे लोगों को तत्काल वहाँ से हटाने का निर्देश दिया है।
देखिए आरपीएफ, जीआरपी और सिविल पुलिस की टीम मौके पर जांच की है। मैं भी स्वयं, मैं एसपी सिटी स्वयं मौके पर भी गए थे। वहाँ जानकारी मिली कि कोई लकड़ी का गुटका जो है वो पटरियों के बीच में रखा हुआ था, जिसके कारण जो है इंजन के किसी पार्ट में फंस गया और इंजन फेल कर गया था, जिसके कारण स्वतंत्रता सेनानी रुक गई थी। इस घटना को लेकर जेई रेलवे के जेई के तहरीर पे कोतवाली थाना कोतवाली में अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है और इसमें हम सभी पहलुओं पे जांच कर रहे हैं कि किन परिस्थितियों में लकड़ी का गुटखा वहाँ पहुँचा, कौन लोग ले जा सकते हैं, क्या-क्या अन्य कारण हो सकते हैं और इसमें विस्तृत जांच की जा रही है। जो भी तथ्य सामने आएंगे उसके तदनुसार हम अग्रिम कार्रवाई करेंगे।
सर, इससे पहले भी आ, कुछ दिन पहले जो है रेलवे ट्रैक पर तीन मीटर तक पत्थर लगाया गया था, उसमें तीन लोगों की गिरफ्तारी हुई।
जी हाँ, कुछ दिन पहले पत्थर रखने की घटना हुई थी, उसी आज के घटना से कुछ दूर पहले हुआ था। उसमें तीन लोग चिन्हित किए गए थे और आज जो घटना हुई है उसको भी देखा जा रहा है क्या उनके सम, और भी संपर्की लोग थे या क्या थे। ये सारी चीज़ों पर हम देख रहे हैं बिंदु क्या-क्या हो सकते हैं और क्या-क्या कारण हो सकते हैं। बड़ी गहराई से इसमें छानबीन की जा रही है।
UPNews9 के लिए गाजीपुर से प्रदीप शर्मा की रिपोर्ट।